नमस्कार। NIOS के योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम योग विषय की चर्चा करेंगे। योग का शाब्दिक अर्थ है जोड़ना अथवा संयुक्त करना, मिलाना। जिस साधना के माध्यम से योग की एक पद्धति विकसित हुई है, वो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है साधना का, जो मोक्ष की ओर ले जाने वाला है। इसलिए छह शास्त्रों में योग को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। योग महर्षि पतंजलि द्वारा प्रदत्त वो दर्शन का ग्रंथ है जिसे योग सूत्र के नाम से जाना जाता है और योग की साधना का सर्वाधिक प्रामाणिक ग्रंथ कहलाता है। योग के विषय में यदि हम प्राचीन काल से देखें तो सबसे आदि ग्रंथ के रूप में वेदों को माना जाता है और वेद का ज्ञान जिन ऋषियों को प्राप्त हुआ था, वो योग की साधना में ही प्राप्त हुआ था। इसलिए हम सृष्टि के आदि से योग की सत्ता मानते हैं। योग के द्वारा केवल आध्यात्मिक विकास ही नहीं, आज के संदर्भ में शोध और अन्वेषणों के द्वारा ये सिद्ध कर दिया गया है कि योग संपूर्ण विकास के लिए मानव को एक वरदान है, जिससे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक उन्नति के साथ साथ हम सामाजिक समरसता, शांति, सद्भावना, सहयोग का वातावरण निर्मित करके एक अच्छे समाज का निर्माण कर सकते हैं। योग के विभिन्न ग्रंथों में मुख्य रूप से महर्षि पतंजलि का योग शास्त्र है, जिसे योग सूत्र कहा गया है, और उन्होंने छोटे-छोटे सूत्रों के माध्यम से उस साधना पद्धति का वर्णन किया है जो हमें इस संसार में रहते हुए सर्वांगीण विकास की ओर ले जाती है और इस संसार के बाद मोक्ष की ओर उन्मुख करने वाली है।
योग का जो ये ग्रंथ है, ये हमारे समाज के लिए और पूरा विश्व के लिए एक अनुपम देन है, जिसका प्रयोग करके हम सुख और संतोष का जीवन यापन कर सकते हैं। योग के इस ग्रंथ का चार अध्याय हैं, जिन्हें चार पाद के रूप में जाना जाता है। प्रथम पाद समाधि पाद है, जिसमें योग का साधना का एक क्रम दिया गया है, जो हम बार बार अभ्यास करके उस साधना मार्ग पर निरंतर बढ़ सकते हैं। ये समझिए कि योग को एक दार्शनिक रूप देने में जो पतंजलि ने कार्य किया है, वो उसी से प्रारंभ होता है। जहाँ योग के बारे में कहा है, योगश्चित्त वृत्ति निरोध, चित्त की वृत्तियों का निरोध करना योग है। वो चित्त क्या है? जो मन, बुद्धि, अहंकार, ये तीन तत्व माने गए हैं। इन तीनों तत्वों को समग्र रूप से हम जाने तो महर्षि पतंजलि ने उनको चित्त के रूप में व्यक्त किया है। चित्त जब संकल्प विकल्प करता है तो मन होता है, जब निर्णय करता है तो बुद्धि होती है, जब ममत्व भाव आता है तो अहंकार कहलाता है। इन्हीं तीन के माध्यम से सारी ज्ञान की क्रिया इंद्रियों के साथ मिलकर के होती है। इसलिए जो क्रिया इस रूप में वर्णित की गई है, उसी को वृत्ति कहा जाता है। चित्त की वृत्तियों का निरोध करना अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है और इतना सुगम नहीं है जो हम आसानी से उसे कर सकें। इसलिए उसके लिए अभ्यास और वैराग्य दो साधन बताए गए हैं। अभ्यास के लिए कहा है, तत्र स्थित यत्नो अभ्यास है, जो प्रयास किया जाता है उसे अभ्यास कहा है। और वो प्रयास कैसा होना चाहिए? सेतु दीर्घ काल नैरंतर्य सत्कारा सेवितो दृढ़ भूमि। वो अभ्यास करने के लिए दीर्घ काल लंबे समय तक निरंतर और श्रद्धापूर्वक किया जाना चाहिए। उस सत्कार के द्वारा, उस अभ्यास के द्वारा हम साधना पथ पर आगे बढ़ सकते हैं। जो वैराग्य है, वो वैराग्य हमें सांसारिक विषयों के प्रति अनासक्ति उत्पन्न करने के लिए है, जिससे हम सांसारिक विषयों में ही लिप्त न रहें, अपितु उस साधना पथ की ओर अग्रसर हों। जो साधना अभ्यास और वैराग्य के मार्ग पर चलकर आगे बढ़ने वाली है, वो कठिन कहलाती है। उससे पूर्व अभ्यास करने के लिए बाद में हमारे योगियों ने, जिन्हें मुख्य रूप से हठयोगी कहा जाता है, नाथ संप्रदाय है उसका मुख्य जनक, हठयोग की साधना का विकास किया। उस हठयोग को इसलिए किया गया कि हम उस राजयोग की साधना जो पतंजलि ने बताई है उसको प्राप्त कर सके, उस स्तर तक साधना का हम ले जा सके। योग जो हठयोग की मान्यता है वो ये है, केवलम राजयोगाय हठ विद्योपदेश्यते। राजयोग की साधना के उद्देश्य के लिए ही हठयोग को अपनाया गया है। यानी हठयोग की साधना को प्रारंभ करके हम अपने आप को राजयोग की साधना के उपयुक्त बना लेते हैं। हठयोग में मुख्य रूप से हठयोग प्रदीपिका और घेरंड संहिता, इन दो ग्रंथों को ज़्यादा मूल्यपरक माना गया है, ज़्यादा उनकी महत्ता मानी गई है। और यदि हम देखें तो साधना का जो क्रम हठयोग में रखा है उसी को लेकर के हम राजयोग की साधना के स्तर तक पहुंच सकते हैं। अब हठयोग प्रदीपिका को लें तो हठयोग प्रदीपिका में चार चैप्टर हैं उसके। पहला चैप्टर आसन के रूप में जो वर्णित किया गया है, वहाँ पंद्रह आसनों का वर्णन है। आसनों से क्या होता है? आसनेन भवेत् दृढ़म, आसन से दृढ़ता आती है। और क्या होता है?
आसनों से आरोग्यता प्राप्त होती है। जिन आसनों का प्रयोग करके हम शरीर को मजबूत बनाते हैं और निरोगता प्राप्त करते हैं, उनका सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रारंभिक स्तर पर है। यदि शरीर स्वस्थ नहीं होगा तो साधना में प्रवृत्ति नहीं होगी। कहा भी है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। प्रत्येक कर्तव्य करने के लिए शरीर ही पहला माध्यम है। शरीर को ही पहले माना जाता है। तो स्वास्थ्य के संरक्षण के लिए आसन के बाद में मुद्राएँ और प्राणायाम की भी जरूरत है। मुद्राओं का प्रयोग प्राणायाम के बाद होता है, क्योंकि मुद्राओं में आसन और प्राणायाम का सम्मिलित रूप है। प्राणायाम करने से पहले षटकर्म करने का विधान है, जिससे रोग ना हो और स्वास्थ्य बना रहे। षटकर्मों में भी छह कर्म मुख्य हैं। धोतिर वस्तिस तथा नेति, नौलिकी त्राटकम तथा कपालभाति चैतानी षटकर्माणि समाचरित। धोती, वस्ती, नेति, नौली, त्राटक और कपालभाति, ये छह कर्म करके हम शरीर का शोधन करते हैं, जिसके द्वारा शरीर की शुद्धि होने से नाड़ियां शुद्ध हो जाती हैं और फिर प्राणायाम करने के उपयुक्त बन जाते हैं। पहले षटकर्म करके फिर प्राणायाम का अभ्यास करें और प्राणायाम का अभ्यास करने के बाद मुद्राओं का अभ्यास करें। हठ योग प्रदीपिका में दस मुख्य मुद्राएं बताई गई। महामुद्रा, महाबंध, महावेध खेचरी, उड्डियानम, मूलबंध, बंध जालंधराभिध, कर्णी विपरीताख्या, वज्रोली, शक्ति चालनम। इदम ही मुद्रा दशकम जरामरण नाशकम। ये दस मुद्राएं हैं। इन मुद्राओं का प्रयोग करके कुंडली शक्ति को जागृत किया जाता है। कुंडली शक्ति को जागरण करने के लिए अनेक विधियां हैं, जिसमें मुख्य विधि प्राणायाम का प्रयोग है। और पहले प्राणायाम का अभ्यास कर लिया तो कुंडली को जागरण करना आसान हो जाता है। इसके बाद नादानुसंधान कहा है। नादानुसंधान नाद के ऊपर ध्यान करने और सूक्ष्म से सूक्ष्मतर और सूक्ष्मतम स्तर तक जाकर के नाद का श्रवण करना, ये उसकी विधि है। और प्रायः देखा गया है कि पंद्रह दिन के अभ्यास से नाद श्रवण की स्थिति प्राप्त हो जाती है, लेकिन ध्यानपूर्वक करना चाहिए। नाद श्रवण करके जो नाद ध्यान में अभी हम सुनना शुरू किया है, वो धीरे धीरे उसकी आवाज़ बढ़ती रहती है और जब आवाज़ बढ़ जाए तो फिर अगले नाद पर उस सूक्ष्म स्तर पर ध्यान करना, फिर सूक्ष्म पर जाना, फिर सूक्ष्म पर जाना, यही क्रम करते हुए हम नाद योग की स्थिति प्राप्त कर लेते हैं। नाद योग से समाधि की सिद्धि हो जाती है। यहाँ तक की साधना इस राजयोग की साधना के लिए एक मार्ग प्रशस्त करती है और उसको लेकर के हम आगे बढ़ सकते हैं। ये साधना का क्रम घेरंड संहिता में सप्तांगों के रूप में बताया गया है। वहाँ कहा है, षटकर्मणा शोधनं च आसनेन भवे दृढ़ मुद्रया स्थिरता च प्रत्याहारेण धीरता, प्राणायामान लाघवम च ध्यानात् प्रत्यक्षमात्मनि समाधिना निर्लिप्तम च मुक्तिरेव न संशय। यह है षटकर्म के द्वारा शरीर का शोधन करना, जिससे नाड़ियों की शुद्धि हो जाती है। आसनों के द्वारा दृढ़ता शरीर में आ जाती है। मुद्रा के द्वारा स्थिरता और प्रत्याहार के द्वारा धीरता का गुण आता है। प्राणायाम के द्वारा शरीर में हल्कापन आता है। ध्यान के द्वारा आत्म साक्षात्कार होता है और समाधि के द्वारा निर्लिप्ति भाव प्राप्त करके मुक्ति का मार्ग प्राप्त होता है। ये क्रम लेकर के हम साधना के उस पथ पर आकर के राजयोग की स्थिति प्राप्त कर लेते हैं, जहाँ महर्षि पतंजलि ने हमें मार्ग दिया है। उस पतंजलि के सिद्धांतों पर चल करके हम कैवल्य की या मुक्ति की प्राप्ति करते हैं, जहाँ साधना का अंतिम समाप्ति होती है। हम अपने आप को कैवल्य की स्थिति में या मुक्ति की स्थिति में ले जाने के लिए इस योग का आश्रय ले सकते हैं। कैवल्य क्या है? कैवल्य है केवलस्य भावम कैवल्यम। जहाँ अकेला हो जाए, अकेला मैं आत्म रूप हूँ और मैं उस आत्म रूप में ही स्थित हो जाऊँ। अभी तक मैं केवल आत्मरूप नहीं हूँ, केवल अपने आप को हम आत्मरूप में जान लेते हैं और उसके बाद में जब शरीर नष्ट हो जाता है, पंच महाभूत नष्ट हो जाते हैं, मन, बुद्धि, अहंकार आदि जो सूक्ष्म तत्व हैं वो सब भी प्रकृति में लीन हो जाते हैं और केवल आत्मा ही शेष रहता है। वो मुक्ति या कैवल्य की स्थिति कहलाती है। वहाँ आत्मा केवल अकेला ही होता है, वो परमात्मा की सन्निधि में रहता है। वो कैवल्य की अवस्था है जहाँ दुख का लेश मात्र भी नहीं होता, वो सदा आनंद की स्थिति बनी रहती है। उस आनंद की अवाप्ति के लिए, उस आनंद की प्राप्ति के लिए ही ये योग का मार्ग बताया गया है। ये इसका दार्शनिक पक्ष है। लेकिन जहाँ तक आज के संदर्भ में हम देखें तो योग को दर्शन के रूप में बहुत कम लोग अपनाते हैं। इसको शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, सामाजिक हर दृष्टिकोण से विकास करने के लिए, व्यक्तित्व के विकास के लिए हमारे संपूर्ण जीवन को सामंजस्य और सामरस्य में लाने के लिए, एक सुखद जीवन जीने के लिए प्रयोग करते हैं। और अनुसंधानों के द्वारा ये सिद्ध हो चुका है कि विभिन्न प्रकार के रोगों को योग के विभिन्न विधियों के द्वारा हम ठीक कर सकते हैं। आयुर्वेद का और योग का एक ही मान्यता है, स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम। जो स्वस्थ है वो स्वस्थ बना रहे, रोगी ना हो, और जो रोगी हो गया है किसी प्रकार से वो रोग से मुक्त होकर स्वस्थ जीवन यापन करे। जो हम ये कहें कि योग चिकित्सा है तो इसकी बजाय हम योग को जीवन पद्धति कहें तो अधिक उपयुक्त होगा, क्योंकि चिकित्सा में तो बहुत सारे साधन होते हैं, बहुत सारी उसकी अलग-अलग विधियां हैं, लेकिन अगर हम जीवन यापन का ठीक ढंग से जीवन जीना हम सीख लें किस प्रकार से हमें समाज में रहना है, कैसा हमें व्यवहार करना है, किस प्रकार का भोजन करना है, किस प्रकार का भोजन नहीं करना, कैसे भोजन करना है, कितना भोजन करना है, क्या हम जो व्यवहार दूसरे के साथ कर रहे हैं उस व्यवहार को यदि हमारे साथ किया जाए तो हमें अच्छा लगेगा। अगर हम ये सोच करके व्यवहार करेंगे तो हमारा जीवन ठीक ढंग में सरल पद्धति से जीवन जीना आ जाएगा। जैसा भोजन के बारे में कहा, वैसे ही व्यवहार भी है, आचार भी है। हमारा आचरण ऐसा होना चाहिए कि उसे से किसी को कष्ट ना हो। हमारे आचरण के द्वारा समाज के उत्थान में सहयोग हो। हमारा व्यवहार प्रत्येक जीव के लिए, प्रत्येक प्राणी के लिए इस प्रकार का हो कि कोई भी हमसे दुखी ना हो। और जहाँ सर्वे भवन्तु सुखिनः की कामना के साथ हम योग के मार्ग को अपनाते हैं तो वहाँ केवल किसी धर्म विशेष का, किसी संप्रदाय का, किसी कास्ट का, किसी लिंग का कोई महत्व नहीं है। वहाँ सब मनुष्य मात्र हैं, मानव ही उनका धर्म है और मानव के उत्थान के लिए ही योग की साधना है। वहाँ कहीं किसी धर्म संप्रदाय, लिंग आदि के आधार पर भेद नहीं किया जाता। ये योग का जो जीवन है, ये ऐसा जीवन है कि अगर हम इसे अपनाएँ और अपने समाज में इसको विकसित करने में सरकार का भी सहयोग करें और अपने समाज का भी विकास इस विधि को अपना करके करें तो सहज रूप से सुखद जीवन प्रत्येक व्यक्ति जी सकता है और मानवता का कल्याण हो सकता है। आज के संदर्भ में योग की जितनी उपयोगिता बताई जाए उतना ही कम है और मैं ये सोचता हूँ कि भारत के ऋषियों ने जो योग की ये पद्धति दी है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही उपयोगी है और इसे हमें जीवन में धारण करना चाहिए। इससे समाज में, विश्व में शांति, सद्भाव, प्रेम, सहयोग का वातावरण बनेगा और हम सुखद जीवन जी सकेंगे।
इन्हीं शुभकामनाओं के साथ योग को हम अपनाएँ और योग का उपयोग करके जीवन को सहज और सरल बनाएँ। ये शुभकामनाएँ मेरी तरफ से NIOS के इस कार्यक्रम में बहुत बहुत धन्यवाद मैं दूंगा इस कार्यक्रम के संयोजक डॉक्टर पवन कुमार चौहान को, माननीय चेयरमैन साहब और निदेशक साहब, जिन्होंने इस कार्यक्रम का प्रारंभ करके बहुत ही अच्छा ये कदम उठाया है। ओम शांति।